अभी कई सारे स्टूडेंट लगातार पूछते जा रहे हैं कि भाई uppcs 2024 pre के लिए और ro aro 2023 का जो री एग्जाम होने वाला है प्री का, उसके लिए कितना करंट पढ़े, कहाँ से पढ़े, कैसे पढ़े, ठीक। दूसरा क्वेश्चन वही conventional question, new exam date कब है, ये तो अभी uppsc आयोग के सचिव जी को भी नहीं पता है, तो जो भी इसमें अपडेट्स आएंगे वो आपको जरूर दिए जाएंगे। सचिव जी का आपने जो है बयान जरूर देखा होगा, बाकायदा उस दिन जब protest हुआ था इलाहाबाद में, आ, सचिव जी ने जवाब दिया कि भाई 30 जो है अक्टूबर 30 31 तक जो है उनके पास सेंटर वगैरह की लिस्ट आएगी, उसके हिसाब से जो भी चीज़ें होंगी वो अपडेट की जाएंगी, ठीक है। तो अभी हम सबको जो है उम्मीद है कि जो भी करेगा आयोग और सरकार छात्र हित में करेगा। Normalization किसी भी uppsc के एग्जाम में नहीं होना चाहिए, सारे स्टूडेंट्स की एक सुर में यही डिमांड है। मुद्दे पे आते हैं। खैर देखिए, एक बात तो आप भी जानते हो, एग्जाम लेट हुआ है, डिले हुआ है, आयोग की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। आयोग चाहता तो 11 फरवरी को एग्जाम का पेपर लीक हुआ था ro aro का, आराम से करा लेता, बहुत टाइम था आयोग के पास। इवन uppcs 2024 में तो आयोग ने वादा किया था कि 8 महीने में भर्ती पूरी करा देंगे। बताओ, 1 जनवरी 2024 को नोटिफिकेशन निकला था uppcs 2024 का, 10 महीने से ज़्यादा बीतने वाले हैं और अभी तक प्री तक नहीं हुआ है, तो प्रेशर है, लेकिन एग्जाम तो होगा ही, ठीक। सीरियस स्टूडेंट्स जो है उनको चाहिए कि आप अगर कोई भी इनिशिएटिव चल रहा है ट्विटर पे, जैसे study for civil services का पेज जरूर फॉलो कर लीजिए, study for civil services और मेरा पर्सनल अकाउंट, लगातार कई सारे मैं ट्वीट वगैरह करता रहता हूँ। इवन study for civil services में वहाँ लगातार फ्री का रिवीजन भी चल रहा है, ठीक है, उसको जरूर फॉलो कर लीजिए। तो जो भी इनिशिएटिव वगैरह चलाए जाएँ, uppsc की कम्युनिटी पूरी एक है, सब एक सुर में एक साथ हमें रहना है, बटना नहीं है, बटेंगे तो कटेंगे। स्टूडेंट्स यूपी के ये ध्यान से सुने, चाहे आप किसी भी उत्तर प्रदेश के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, UP triple S C, UPPSC, UPPCS, R O R O, UP की शिक्षा वाली टीचर भर्ती, यूपीपीसीएल, एक सुर में आवाज लगाइए कि सारे एग्जाम में रिफॉर्म हो, सारे कैलेंडर टाइम से आए, सारा जो है सबकी डेट वगैरह फॉलो हो, फेयर ट्रांसफर फेयर हो, ट्रांसपेरेंसी पेपर पे नहीं एक्चुअली में एग्जाम में हो। और आप ये ध्यान रखें कि जो भी सरकार, जो भी पार्टी स्टूडेंट्स के मुद्दों को सपोर्ट करे, सिर्फ उन्हीं को वोट दें, कभी भी वोट धर्म जाति के नाम पे मत दें। स्टूडेंट को ये आपस में, स्टूडेंट का अपना एक इतना बड़ा कम्युनिटी है, इतना बड़ा ग्रुप है, स्टूडेंट्स को बटना नहीं है, क्योंकि अगर स्टूडेंट बटेंगे तो कटेंगे भाई, और फिर कोई चीज मनवा नहीं पाएंगे। पढ़ाई करते रहिए, एग्जाम भी होगा, डिले जरूर होता है, लेकिन uppsc आयोग ट्रैक पकड़ता है। देखिए 2018 से लेकर 23 तक लगातार एग्जाम हुए हैं, ये वाला साल पूरा वेस्ट हुआ है uppsc आयोग की वजह से, लेकिन ट्रैक पकड़ेगा uppsc आयोग और फिर से टाइम से चीज़ें होंगी ज़रूर। तो current affairs का क्या करना है, कितना पढ़ना है, देखो अभी ro aro का तो लग ही रहा है कि भाई 22 दिसंबर को हो सकता है ये, आ, लेकिन ये है कि ro aro में शायद शिफ्ट वगैरह का जो भी चीज़ें चल रही हैं वो सब चीज़ें देखिए, अब डिस्कशन में नहीं जाता हूँ मैं, करंट बताता हूँ सिंपल सीधी।
अक्टूबर 2023 से आप मंथली पढ़िए, क्योंकि ये यूपीपीएससी आयोग है और इसमें कई बार जो है कोई भी इनका भरोसा नहीं कि कहाँ से कितना करंट पूछ लें। पहले पेपर जो है ग्यारह फरवरी को हुआ था, उसके बाद जो है अभी देखिए बाईस दिसंबर को है। तो एक नौ साल से हम लोग यूपीपीएससी के सभी एग्जाम्स में इन्वॉल्व हैं, चाहे uppcs हो, beo, ro aro है, हजारों लाखों टॉपर जो है study for civil services से बने हैं। और यूपीपीएससी में सबसे ज़्यादा सिलेक्शन हर बार, चाहे प्री में हो, चाहे मेंस में हो, चाहे इंटरव्यू में हो, सबसे ज़्यादा selection study for civil services से ही होते हैं। इवन हमारे फ्री इनिशिएटिव से ही कई सारे स्टूडेंट्स हो जाते हैं। तो जितना करंट जो है आरओ हो, चाहे पीसीएस हो, चाहे beo हो, अगर पूरे के पूरे करंट अफेयर के क्वेश्चन सही करके आने हैं तो सिर्फ और सिर्फ एक ही सोर्स है, वो है study for civil services. बाकी आंख, कान, नाक, लात, मुंह, हाथ, इन सब की मैगजीन वगैरह से कोई फायदा नहीं है। तो चार पांच परसेंट आपके सवाल भले सही हो जाए, लेकिन पूरे के पूरे करंट सही करने हैं तो फिर सिर्फ और सिर्फ study for civil services को फॉलो करें। और लगातार हम फ्री देते हैं ये करंट अफेयर मंथली में, ठीक है। अभी आप क्या करें, अक्टूबर 2023 से मंथली वाला पढ़ना चालू कर लो अभी तक का, ठीक। जब भी पीसीएस का एग्जाम होने वाला होगा उसके करीबन 20 दिन पहले, जब भी आरओ का एग्जाम होने वाला होगा उसके भी करीबन 20 दिन पहले टॉपिक वाइज रिवीजन करा के एक हम फाइनल पापा वीडियो देते हैं, ठीक है। तो अगर आपने मंथली वाला कवर कर रखा है और उसके बाद ये फाइनल वाले से कर लिया तो आप ऑलमोस्ट पूरे के पूरे क्वेश्चन सही कर पाने की स्थिति में रहेंगे, आरओ आरओ में भी और पीसीएस में भी, ठीक है। एक चीज और है कि आप लोग जो है, कई लोग, कई कोचिंग वाले एक्चुअली बेवकूफ बनाते हैं स्टूडेंट्स को कि वो लोग पीवाईक्यू बहुत पुराने इजी से सवाल जो है एकदम वन लाइनर टाइप जो है दे के अपनी टेस्ट सीरीज बनवाते हैं जानबूझ के स्टूडेंट्स को खुश करने के लिए, ताकि स्टूडेंट को लगे हाँ भाई मेरे तो 95% आ रहे हैं, ये टेस्ट सीरीज बढ़िया है, इनको लो, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखिए कि आपको ये पढ़ाई आसान नहीं है, खुश जो है खुशी नहीं देती, जो बात साफ है भाई। अगर आप जो है तैयारी नहीं कर सकते हैं, मेहनत नहीं कर सकते हैं, प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं और एग्जाम ओरिएंटेड अगर आप जो है नहीं लगाएंगे तो फिर नहीं होगा। वही स्टूडेंट जब study for civil services की टेस्ट सीरीज अपनाता है, उसको लगाता है, तो उसके 30% भी नंबर नहीं आ पाते और फिर वो प्री भी नहीं निकाल पाता है, ठीक। यूपीपीएससी का चाहे पीसीएस हो, आरओ हो, PO, fresh test series exactly official syllabus plus जितना पीवाईक्यू रेलेवेंट है वो, और प्लस लेटेस्ट ट्रेंड पैटर्न जो अभी यूपीपीएससी का डायनामिक पैटर्न है उसके हिसाब से पूरा जो फ्रेश टेस्ट सीरीज हर बार डेवलप करता है study for civil services करता है। ro aro 2021 का 2023 के एग्जाम से पहले हमने टेस्ट सीरीज बाकायदा दी, ऑफलाइन वगैरह कराया, लोग कहने लगे कठिन है, पेपर देखा वैसा ही आ गया, एग्जैक्टली वैसा ही आया। uppcs 2020 का पेपर उठा के देख लो, 21 का पेपर उठा के देख लो। तो इसीलिए study for civil services की पेड क्विज और test series plus selection material, इतनी चीजें अगर आपने कर ली तो टोटल भी आपका चाहे ro aro हो चाहे पीसीएस वाला एग्जाम हो, आराम से कट ऑफ, कट ऑफ निकालने पर का हो सकता है उससे। और सारी चीजें official syllabus plus PYQ latest trend pattern के हिसाब से कंप्लीटली रिवाइज्ड और अपडेटेड है। और अब तो पीसीएस में हो चाहे आरओ में हो, बाकायदा हमने पेड ग्रुप में भी एक्सक्लूसिवली रिकॉर्डेड वीडियो दी है। तो करंट अफेयर अक्टूबर 2023 से मंथली पढ़ें, बिल्कुल फ्री दिया हुआ है, आप यूट्यूब पे खोजें monthly current affair playlist by study for civil services, आराम से पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। पिछले चार पांच छह सालों के सारे मंथली दिए हुए हैं करंट अफेयर, उससे पढ़ डालें आप पूरा, और बिल्कुल फ्री है ये।
पीडीएफ वगैरह चाहिए, हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए, वहां पे आप जो है तुरंत बाई कर लीजिए पीडीएफ जो भी आपको चाहिए, ठीक है। तो इतना पढ़ें और जब एग्जाम आने वाला होगा तब हम पूरा कंपाइल करके एक साथ जितना जैसे Pcs uppcs के लिए जरूरी होगा वो हम Pcs से पहले 20 दिन पहले दे देंगे, ro aro के लिए जितना जरूरी होगा वो हम ro aro के लिए दे देंगे, ठीक है। अभी मंथली पूरा पढ़ डालो आप, पूरा का पूरा। और अभी जितना भी टाइम बचा हुआ है, अगर आप टारगेट करो करीबन 8 से 9 घंटे तो आराम से Pcs और RO उसका कट ऑफ भी निकल सकता है। तीन चीजें करनी है सिर्फ, पीपीआर फॉर्मूला अपनाना है, 6 2 1, 6 घंटे की पढ़ाई, 2 घंटे का प्रैक्टिस, 1 घंटे का रिवीजन, ये वाली चीजें करके study for civil services का selection material plus exclusive video, paid quiz और टेस्ट सीरीज, ये तीन चीज कर ली तो चाहे जैसा पेपर आ जाए, easy, moderate, tough, analytical, conceptual, factual, cut off निकालने की स्थिति में आप हर हाल में रह सकते हैं। ये हमारे नंबर है, इन पे आप कॉल करके जो भी आपको जानकारी हो, कुछ भी ज्वाइन करना हो आप ले सकते हैं। बाकी हमारा ऐप आप जरूर ज्वाइन कर लें, सारी चीजें उसमें हम जो है बाकायदा, अ, रिवीजन वगैरह कराते रहते हैं। एक हमारा टेलीग्राम का ग्रुप है ओनली करंट अफेयर, उसमें पिछले करीबन 8-9 महीनों से लगातार डेली 10 करंट अफेयर के Pcs लेवल के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराते हैं हम। एक एससीएस डेली क्विज है, उसको जरूर याद जो है ज्वाइन करके रखें। पिछले छह साढ़े छह साल से लगातार जीएस के क्वेश्चन की प्रैक्टिस हम करा रहे हैं और उससे कई क्वेश्चन हर बार प्री में डायरेक्टली आ जाते हैं।